जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में आज एक बार फिर बात होगी Yamini investment की। Yamini investment के क्वार्टर टू के नतीजे आ गए हैं, लेकिन उसके बावजूद इसका शेयर प्राइस में कोई मूवमेंट होते हुए नहीं दिख रहा है, कोई अच्छा हलचल होते हुए नहीं दिख रहा है। तो अब जो इसके इन्वेस्टर्स हैं उनके मन में सवाल उठना लाजमी है, कहीं उन्होंने गलत कंपनी में तो इन्वेस्टमेंट नहीं कर लिया है। ऐसा सोच सोच के काफ़ी सारे लोग परेशान हैं। तो इसी समस्या को दूर करने का प्रयास इस वीडियो में करेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे एकदम शुरू से। हम लोग जानते हैं कि Yamini investment जो है एक फाइनेंस सेक्टर की छोटी सी कंपनी है और फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है तो बेसिकली ये इसमें सिर्फ इन्वेस्टमेंट का काम करती है। इन्वेस्टमेंट किस में करती है? लोन्स वगैरह देती है कंपनी, यानी कि लोन्स में एक प्रकार से कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट करती है, क्योंकि जब एक कंपनी लोन देती है तो उससे जो रिटर्न मिलता है ब्याज के रूप में, उसी से मेन कमाई इस कंपनी को होती है। हालांकि सिर्फ लोन में ही इन्वेस्टमेंट नहीं करती है, इसके अलावा और भी तरीके हैं इन्वेस्टमेंट के, उसमें यह कंपनी इन्वेस्टमेंट करती है। देखिए सीधे क्वार्टर टू के रिजल्ट पर आपको लेकर चलते हैं, बताते हैं रिजल्ट कैसा आया है और उसके बाद आगे की आगे करना क्या है इसके बारे में बात होगी। सबसे पहले जो इस बार यानी कि क्वार्टर टू में कंपनी के नतीजे आए हैं उसमें कंपनी का कमाई ज़बरदस्त बढ़ा है। जहां पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में कंपनी की कमाई बिल्कुल जीरो हुई थी, लेकिन इस बार वो कमाई बढ़कर तकरीबन एक करोड़ उन्नीस लाख रुपया हुआ है, कमाई बढ़ा है। और पिछले साल के सेम क्वार्टर में देखेंगे तो ये कमाई हुआ था सिर्फ अट्ठासी लाख रुपये, यानी कि पिछले साल के सेम क्वार्टर से और पिछले क्वार्टर में इसी साल के दोनों से दोनों का मुकाबले कंपनी की कमाई तगड़ी हुई है। और जब कमाई बढ़ी है तो कंपनी के खर्चे भी बढ़े हैं, जो कि लाजमी है। जहां पिछले साल के सेम क्वार्टर में यानी कि पिछले साल के क्वार्टर टू में देखेंगे तो कंपनी अट्ठासी लाख रुपए कमाई थी, वहां पर कंपनी ने खर्चा किया था तिरानवे लाख रुपए। पिछले साल कंपनी ने कुछ आ, सॉरी पिछले क्वार्टर में कंपनी ने कुछ नहीं कमाया था क्वार्टर वन में, तो पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन में जो कंपनी ने टोटल खर्चा किया था वो किया था अठारह लाख रुपए। अब देखिए आप कमाइए या मत कमाइए, खर्चा तो लाजमी है, वो तो होना ही है। तो इस और कंपनी चलाना है तो खर्चा तो करना पड़ेगा। तो पिछले क्वार्टर में कंपनी ने कुछ नहीं कमाया, फिर भी अठारह लाख रुपए कंपनी के खर्च हो गए। लेकिन इस क्वार्टर में कंपनी ने कमाया है एक करोड़ उन्नीस लाख रुपए और इसमें कंपनी ने खर्चा किया है एक करोड़ नौ लाख रुपया। अब देखिए जैसे जैसे कंपनी के खर्चे बढ़ते, कमाई बढ़ते हैं तो खर्चे भी बढ़ते हैं। लेकिन आपने एक बात यहाँ नोटिस किया होगा कि पिछले दो क्वार्टर की जो मैंने बात बताई, क्वार्टर वन की और पिछले साल के क्वार्टर टू की, उसमें कंपनी की जितनी कमाई नहीं हुई थी उससे अधिक कंपनी ने खर्चा कर दिया था। जैसे पिछले साल के सेम क्वार्टर में अट्ठासी लाख रुपए कंपनी ने कमाया था और खर्चा किया था तिरानवे लाख रुपए। पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में कुछ नहीं कमाया था लेकिन खर्चा किया था अठारह लाख रुपए। इस बार कंपनी ने एक करोड़ उन्नीस लाख रुपए कमाया है लेकिन खर्चा एक करोड़ नौ लाख ही किया है, यानी कि कम किया है। तो ये अच्छी बात है कि मैनेजमेंट में सुधार होते हुए दिख रहा है। इनको ये बात समझ में आ गया है कि कमाई से अधिक खर्चा करेंगे तो नुकसान होगा। अब बात करते हैं ये प्रॉफिट की। प्रॉफिट कितना हुआ है कंपनी को, तो देखिए इस क्वार्टर में जो कंपनी का टोटल प्रॉफिट हुआ है वो हुआ है अठारह लाख रुपए, जो कि पिछले क्वार्टर में था सिर्फ पाँच लाख रुपए। जी पिछले क्वार्टर में कमाई नहीं हुआ था लेकिन फिर भी प्रॉफिट हुआ था, क्योंकि कंपनी का जो अदर इनकम है उससे कंपनी ने जो भी कमाया था उसमें इसको प्रॉफिट हुआ था। और पिछले साल के सेम क्वार्टर में देखेंगे तो उस समय जो टोटल प्रॉफिट हुआ था इस कंपनी को वो हुआ था सिर्फ दो लाख रुपये, यानी कि प्रॉफिट कंपनी का कंटिन्यू बढ़ते हुए दिख रहा है।
और अर्निंग पर शेयर की बात करें तो देखिए अर्निंग पर शेयर पिछले कई क्वार्टर से जीरो ही रह रहा है, लेकिन अब चूंकि कंपनी करोड़ों रुपया में प्रॉफिट अर्न कर रही है और करोड़ों में कंपनी का रेवेन्यू प्राप्त हो रहा है क्वार्टर टू क्वार्टर, तो अब संभावना, ऐसी संभावना है कि आने वाले अगले क्वार्टर में कंपनी का अर्निंग पर शेयर कुछ बढ़ते हुए दिखे। आसान भाषा में कहें तो इसका जो फंडामेंटल है वो अब मजबूत होने लगा है और मजबूत होते हुए दिख भी रहा है। और हम ऐसा इसलिए भी करें क्योंकि कंपनी का कर्जा भी कम हो गया, एकदम बिल्कुल डेप्ट फ्री हो गई है अब कंपनी, और फ्री कैश फ्लो जो होता है कंपनी का रिजर्व पैसा वो भी बढ़ने लगा है। जहां पिछले क्वार्टर में सिर्फ चौदह करोड़ सत्तर लाख रुपए ही कैश पैसा थे, वो अभी क्वार्टर टू में बढ़कर चौदह करोड़ चौरानवे लाख रुपए हो गए हैं। और एक कंटिन्यू क्वार्टर टू क्वार्टर जैसे जैसे कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी का फ्री कैश फ्लो भी बढ़ते जा रहा है। मतलब मैनेजमेंट बढ़िया हो रहा है, कंपनी का फंडामेंटल बेहतर हो रहा है। लेकिन एक चिंता वाली बात यहाँ पर यह है कि कंपनी के प्रमोटर्स फिर भी कम होते जा रहे हैं। जहाँ पिछले क्वार्टर में इस कंपनी के प्रमोटर्स तीन पॉइंट छः आठ परसेंट थे, वो अब कम होकर सिर्फ एक पॉइंट सात सात परसेंट रह गए हैं। तो ये थोड़ी सी दुखदाई बात जरूर है कि प्रमोटर्स जब फंडामेंटल बेहतर हो रहा है उसके बावजूद भी निकल रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं ये मुझे भी नहीं पता। अब चलिए बताते हैं कि इस बेसिस पर हमें आगे करना क्या है। देखिए शेयर प्राइस में अभी भी कोई अच्छा मोमेंट होते हुए नहीं दिख रहा है। आज के दिन भी देखेंगे तो रेड निशान में ही इसका जो परसेंटेज है दिखा रहा है कि आज भी स्टॉक गिरावट में ही चल रहा है। और पिछले यदि एक माह की बात करें तो एक माह में तकरीबन पाँच परसेंट और पिछले छः माह में तो देखेंगे तो तकरीबन चालीस परसेंट स्टॉक टूट चुका है। दो हज़ार पंद्रह सोलह के बाद आ, इसी साल में दो हज़ार बाईस के शुरू में कंपनी ने तकरीबन तीन रुपये के आसपास का हाई बनाया था और वहाँ से देखेंगे तो प्राइस अभी कम होकर तिरासी रुपये के आसपास आ गया है, यानी कि कोई अच्छा मोमेंट, अच्छा सुधार होते हुए नहीं दिख रहा है। अब आगे करना क्या है तो आगे जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो है अस्सी पैसा और उसके नीचे जाएंगे तो वो है आपको चौवालीस पैसा। उम्मीद है चौवालीस पैसा तक इस कंपनी का शेयर प्राइस नहीं जाना चाहिए। हालांकि आपको चौवालीस पैसा तक जाने का इंतजार नहीं करना। ये देखिए, यदि इस कंपनी का शेयर प्राइस अस्सी पैसा से नीचे चला जाता है और अस्सी पैसा से नीचे जाकर ट्रेड करना लगता है तब आप इससे बाहर हो जाइएगा। और दोबारा जब इसका प्राइस बढ़ने लगे भविष्य में, अगर फंडामेंटल होने के साथ साथ प्रमोटर्स भी बढ़ रहे हैं और प्राइस भी बढ़ रहा है, तीनों चीज़ सब साथ साथ बढ़े, तब आप दोबारा इसमें एंट्री ले लीजिएगा। फिलहाल और ज़्यादा नुकसान कराने की इस स्टॉक में ज़रूरत नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। ये अपडेट जो मैंने आपको बताई आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आते तो लाइक जरूर कीजिएगा, इससे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। मन में कोई भी सवाल है तो उस comment में जरूर पूछिए। यदि आप मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए। और आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप भारत के सबसे बेस्ट डीमेट अकाउंट Angel One के साथ अपना फ्री और डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। उसका कोई चार्ज नहीं लगता है और इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।